jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में एक बार फिर बारिश, बढ़ेगी ठंड। पश्चिमी राजस्थान में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बन रहा है, इसका असर आज व कल देखने को मिलेगा और इस वजह से राज्य में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र के अनुसार बुधवार को राज्य के उत्तरी और मध्य भाग में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। यही कारण है कि 10 फरवरी को देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, पाकुड़, साहेबगंज, Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी व रामगढ़, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा व सरायकेला में बारिश हो सकती है। ग्यारह से चौदह फरवरी तक मौसम शुष्क रहेगा। बारिश की वजह से कई जिलों में तापमान में गिरावट की संभावना है, जिससे ठंड में एक बार फिर बढ़ोतरी होगी। बता दें कि Jharkhand में ठंड का असर लगातार जारी है। राजधानी का तापमान पिछले दो दिनों के मुकाबले फिर गिरा। सोमवार को राजधानी का न्यूनतम तापमान 8.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि सभी स्थानों का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा है। रिम्स सीटीवीएस विभाग में हृदय रोगी को मिलेगी अत्याधुनिक इलाज की सुविधा। रिम्स के कार्डियोथोरेसिक एंड वैस्कुलर सर्जरी विभाग में 10 दिनों में छोटे छिद्र से हार्ट सर्जरी होने लगेगी। छह माह में हार्ट ट्रांसप्लांट भी किए जाने लगेगा। एम्स भोपाल से आए डॉक्टर विनीत महाजन के योगदान देने के बाद यह संभव होने वाला है। हार्ट सर्जरी भी अब दर्द रहित हो गई है। देश के बड़े अस्पतालों में मिनिमम इन्वेसिव विधि से सर्जरी होने लगी। इस विधि से दो छोटे छिद्र के माध्यम से हार्ट तक पहुंचकर सर्जरी की जाती है। इससे मरीज ऑपरेशन के दो से तीन दिन के बाद ही घर चले जाते हैं। Jharkhand के तीन पुरुष हॉकी खिलाड़ियों का नेशनल कैंप में चयन। Jharkhand के तीन पुरुष हॉकी खिलाड़ियों का चयन जूनियर भारतीय पुरुष हॉकी के नेशनल कैंप के लिए किया गया है। भारतीय टीम में राज्य की महिला खिलाड़ी लगातार अपनी उपस्थिति दर्ज कराती रही है, लेकिन एक दशक बाद पुरुष खिलाड़ियों का चयन राष्ट्रीय कैंप के लिए किया गया है। चौदह फरवरी से इकतीस मार्च तक बेंगलुरु में होने वाले कैंप के लिए चयनित खिलाड़ियों में असीम तिर्की व डेनिस केरकेट्टा जो सिमडेगा से हैं और बिरसा ओड़िया खूंटी से शामिल हैं। बता दें 2015-16 में तीनों ने गुमला सेंटर में अभ्यास शुरू किया, जहां बगैर कोच के तीनों हॉकी खिलाड़ी ने गुण सीखे। jssc परीक्षा में मैट्रिक इंटर पास अनिवार्य क्यों, सरकार ने हाईकोर्ट को बताया। jssc स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 पर सुनवाई हुई। राज्य सरकार ने Jharkhand हाईकोर्ट को बताया कि इसी तरह के नियम दूसरे राज्यों हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु आदि में लागू है। यह नियमावली Jharkhand की शिक्षा व्यवस्था को मजबूत करने तथा स्कूली शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए बनाई गई। कोई भी यहां आकर मैट्रिक और इंटर की पढ़ाई कर सकता है, साथ ही तृतीय व चतुर्थ वर्गीय पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया में शामिल हो सकता है। सरकार की ओर से शपथ पत्र दायर कर जानकारी दी गई है।
JPSC सहायक टाउन प्लानर की बहाली की अनुशंसा रद्द। राज्य सरकार ने सहायक टाउन प्लानर की बहाली के लिए JPSC की अनुशंसा अस्वीकृत कर दी है। नगर विकास विभाग के सचिव ने इसे लेकर आदेश भी जारी कर दिया है। टाउन प्लानर के सतहत्तर पदों पर नियुक्ति को लेकर कार्मिक विभाग के माध्यम से JPSC को अधियाचना भेजी गई थी। इसके आलोक में JPSC ने 5 अप्रैल 2021 को 43 अभ्यर्थियों की टाउन प्लानर में नियुक्ति की अनुशंसा की थी। ज्ञात हो कि JPSC द्वारा तैयार की गई मेधा सूची के विरुद्ध कुछ अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। Jharkhand में आरक्षण पर फंसा पेच, नहीं हो सकता पंचायत चुनाव। केंद्र से पंचायत चुनाव को लेकर पत्र आने के बाद Jharkhand में फिर पंचायत चुनाव का मामला फंस गया है। केंद्र ने पंचायत चुनाव में ओबीसी के आरक्षण से संबंधित सर्वोच्च न्यायालय के एक फैसले को लेकर यहां पत्र भेजा है। इसके बाद राज्य सरकार के स्तर पर मंथन शुरू हो गया है। यह देखा जा रहा है कि किस तरह यहां आरक्षण को लेकर आगे बढ़ाया जाए। अब विचार हो रहा है कि यहाँ ओबीसी के आरक्षण को लेकर एक उच्च स्तरीय कमेटी बनाई जाए ताकि सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के मुताबिक यहाँ आरक्षण की दिशा में सरकार आगे बढ़ सके। देवघर में महाशिवरात्रि की तैयारी। महाशिवरात्रि को लेकर मंगलवार को डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने विभिन्न विभागों के अधिकारियों, पंडा धर्मरक्षिणी सभा के पदाधिकारियों और तीर्थ पुरोहित समाज के लोगों के साथ बैठक की। बैठक में तय किया गया कि इस बार शिवरात्रि पर जलार्पण के लिए श्रद्धालु एक दिन पहले ही शीघ्र दर्शनम कूपन प्राप्त कर सकते हैं। शिवरात्रि के दिन भी सुबह छह बजे से शाम चार बजे तक दो दो घंटे के स्लॉट पर शीघ्र दर्शनम कूपन मिलेगा। कूपन पाँच सौ रुपये में मिलेगा। इसके अलावा डीसी ने रूट लाइन व मंदिर के आसपास के क्षेत्रों में सूचना केंद्र स्थापित करने व चलंत सूचना केंद्र को एक्टिव रखने का निर्देश दिया। गुमला के बिशुनपुर में पुलिस ने नक्सलियों के खिलाफ चलाया अभियान। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी की सूचना पर बिशुनपुर व घाघरा पुलिस ने बिशुनपुर थानेदार सदानंद सिंह व घाघरा थानेदार सह प्रशिक्षु डीएसपी प्रदीप प्रणव के नेतृत्व में संयुक्त छापेमारी अभियान चलाया। अभियान जिलपिदा, कठठोकवा, सनई, घाघरा, हापदा के जंगली इलाकों में चलाया गया। इस दौरान पुलिस द्वारा घनघोर जंगल में माओवादी की घेराबंदी करने का प्रयास भी किया गया, लेकिन माओवादी घने जंगल का फायदा उठाकर निकल गए। भोजपुरी मगही का विरोध कर छात्रों का बयान, लड़ाई सीधे सरकार से। बोकारो व धनबाद जिला में राज्य सरकार द्वारा क्षेत्रीय भाषा की सूची में अंगिका, भोजपुरी और मगही को शामिल किया गया है। इसके खिलाफ दोनों ही जिलों में झारखंडी भाषा संघर्ष समिति के बैनर तले आंदोलन चल रहा है। पिछले दिनों नगेन मोड़ से महुदा मोड़ तक आयोजित मानव श्रृंखला में लगभग दो लाख लोग जुटे। इसके बाद हर रोज जगह जगह सभा हो रही है। तोपचांची के मंटान निवासी जयराम महतो इस आंदोलन का नेतृत्व कर रहे हैं। बता दें, झारखंडी भाषा संघर्ष समिति का आंदोलन उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीय व नियोजन नीति बनाने तक जारी रहेगा।
हिजाब मामले पर विहिप ने कहा, इसके आड़ में अराजकता से बाज आए जिहादी। विश्व हिंदू परिषद ने कहा है कि कर्नाटक के उडुपी से प्रारंभ हुआ हिजाब विवाद वास्तव में हिजाब की आड़ में जिहादी अराजकता फैलाने का एक षड्यंत्र है। विहिप के केंद्रीय संयुक्त महामंत्री डॉक्टर सुरेंद्र जैन ने बुधवार को नई दिल्ली में कहा कि इसे हिजाब जिहाद ही कहा जा सकता है। उडुपी के एक विद्यालय में छह लड़कियों के द्वारा विद्यालय का निर्धारित गणवेश न पहनने की नाजायज जिद ने एक चिंगारी का रूप धारण कर लिया। पीएफआई जैसे कट्टर इस्लामिक संगठन संपूर्ण कर्नाटक में अराजकता निर्माण करने का एक बड़ा षड्यंत्र रच रहे हैं। ई नाम पोर्टल से ट्रेडिंग करने में पीछे रह रहे Ranchi के व्यवसायी। केंद्र सरकार द्वारा वर्ष 2016 में किसानों को अनाज एवं अन्य पैदावार की वाजिब कीमत दिलाने के लिए ई नाम पोर्टल प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराया गया। Ranchi जिले में पंडरा स्थित कृषि उत्पादन बाजार समिति को ई नाम पोर्टल के संचालन का दायित्व दिया गया। बताया जा रहा है कि वर्ष 2016 से दिसंबर 21 तक जिले के 18 प्रखंडों में 15,443 किसान ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जुड़ चुके। हालांकि जिन अनुपात में इस पोर्टल से ट्रेडर्स को जोड़ना चाहिए वह नहीं हो पा रहा। फिलहाल पोर्टल से कुल 460 ट्रेडर्स ही जुड़े हैं जो किसानों से ऑनलाइन व्यापार करते हैं। हटिया स्टेशन पर शुरू होगी प्रीपेड ऑटो सेवा। Ranchi स्टेशन पर प्रीपेड ऑटो सेवा शुरू करने के बाद अब हटिया स्टेशन से इसकी शुरुआत होगी। इस संबंध में सफलतापूर्वक संचालन करने के बाद हटिया स्टेशन पर अब रेलवे प्रशासन की नज़र है। इसकी सेवा शुरू होने से यात्रियों को काफ़ी सहूलियत होगी। यात्री सुरक्षा और यात्री सुविधा को ध्यान में रखते हुए इसकी सेवा शुरू की गई। किफ़ायत दर पर यात्रियों को उनके गंतव्य स्थल तक पहुंचाने का काम करेगा। प्रीपेड ऑटो सेवा में कुल 108 ऑटो ड्राइवर ने रजिस्ट्रेशन कराया है। सभी चालकों के लिए कागजात जैसे उनका ID, blood group, mobile number, RPF के रिकॉर्ड रखा गया है। गुमला में करंट की चपेट में आने से हाथी की मौत। Jharkhand के गुमला में भरनो प्रखंड के वनटोली गांव में करंट की चपेट में आने से मंगलवार की रात एक हाथी की मौत हो गई। सुबह खेत में हाथी का शव देखकर ग्रामीणों ने इसकी सूचना वन विभाग को दी। घटना की सूचना मिलने के बाद वनकर्मी मौके पर पहुंचे। खेतों के आसपास करंट कहां से पहुंचा या किसी किसान ने अपने फसल की रक्षा के लिए करंट लगा रखा था, इसकी जांच शुरू हो गई है। ग्रामीणों से वन विभाग के अधिकारी पूछताछ कर रहे हैं। हाथी की मौत की सूचना पर आसपास के ग्रामीण भी घटनास्थल पर पहुंच चुके हैं। गुमला के रायडीह में सड़क हादसे में सत्रह घायल। रायडीह प्रखंड के सीलम में सोमवार की रात्रि पिकअप गाड़ी व ट्रक के बीच टक्कर हुई। इसमें सत्रह लोग घायल हैं, दो लोगों की स्थिति गंभीर है। सभी घायल टोंगरी टोली गांव से बड़ा मेहमानी से लौट रहे थे। घायलों में गढ़ टोली निवासी किरण देवी व भिनसारी देवी को गंभीर चोट है। वहीं शुक्रा उरांव, बुधेश्वर उरांव, भिजनी देवी को चोट आई है, जबकि बारह अन्य लोग को हल्की चोट लगी है।
धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.